प्री बच्चो आपका स्वागत है आपके यूटूब चैनल पे आज हम लोग करने वाले हैं कक्छा छटवी 8 ग्रेट अभ्यास पुस्ति का जो हमारी कक्छा छटवी की ए गड़ित विस्थाय का complete solution आज हम लोग देखेंगे तो प्री बच्चो तो चलिए हम लोग श्टार्ट करते हैं और इसके पहले के भी वीडियो और लाश्ट के भी वीडियो सभी वीडियो हमने अपलोट कर दिया है यहां हमारा अन्तिम वीडियो ही समझीए क्योंकि इसके बाद हमारा एक अध्याय बचा अच्चों था उसके प संपून संख्या या पर्फेक्ट नम्मर किसे कहते हैं तो देखिए संपून संख्या पर्फेक्ट नम्मर किसे कहते हैं वह संख्या जिसके सभी गुणन खंडो का योग वह उस संख्या के दो गुणा हो एक पून संख्या कहलाती है मतलब जब किसी भी संख्या के गुरंखंडों का योग करें तो उस संख्या का उद्धुगना हो जाए तो वह संख्या का कहलाती है हमारी संपूर्ण संख्या कहलाती है जैसे 6 और 28 इसका आप गुरंखंड करके देख लीजे आपको पता चल जाएगा कि इन दोनों के गुरंखंड करने पर जो संख्या प्राप्त होती है वह है गुरंखंडों के योग कर रहे हो तो टोटल उस संख्या का दुगना हो जाता है ठीक है अब अगला प्रशन ले लेते हैं भाज्य और अभाज संक्यां क्या होती है तो भाज्य और अभाज संक्यां में देखो भाज्य संक्यां कोन सी होती है भाज्य संक्यां होती है जिनको किसी भी संक्या से भाग दिया जाए तो भाग उसमें क्या हो जाता है पूर्टा चले जाता है भाग कैसा हो जाता है तीन, पाँच, साथ, ग्यारा, तेरा ये ऐसी संख्या है जिन में उसी संख्या का और एक का इसके अलावा किसी अन्य संख्या का भाग नहीं जाता है जबकि भाजे संख्या क्या रहती है भाजे संख्या ऐसी संख्या रहती है जिन में स्वयम के अलावा किसी अन्य संख्या का कुन सी किसी अन्य संक्या का भी भाग चले जाता है वो संक्या कहलाती है हमारी भाज्य संक्या है तो कौन कुन सी 4, 6, 8, 9 और 10 ये संक्या हैं हमारी भाज्य संक्या है अगला प्रशन लेते हैं अगला प्रशन है 24 स्वा प्रशन है 24 वा प्रशन कह रहा है बच्चो आप से 24 के सभी गुलनखंडों को लिखिए हमें 24 के सभी गुलनखंड लिखना है गुलनखंड का मतलब होता है कि 24 किस-किस के पहाडों में आता है जिस-जिसके भी पहाडों में आता है वह सब के सब क्या कहलाएंगे 24 के गुणनखंड कहलाएंगी तो देखो, एक के पहाड़े में 24 आता है, एक का पहाड़ा अगर 24 बार पढ़ो तो 24 आता है, दो का पहाड़ा अगर 12 बार पढ़ेंगे आप दो बारम 24 होता है तीन का पहाड़ा अगर 8 बार पढ़ेंगे तो भी 24 होता है और 4 का पहड़ा आप 6 बार पढ़ेंगे तभी भी 24 होता है तो अब इसके गुणनखंड क्या हो जाएंगे जो डबल बार है उसे एक बार ले लीजिए और जो सिंगल बार है उसे तो एक बार ले नहीं है जैसे एक, दो, तीन, चार, छै, आठ, बारा, चोबिस ये सब क्या है ये सब के सब क्या है चोबिस के गुणनखंड है ठीक है बच्चो ये क्या है सब के सब ये चोबिस के गुणनखंड है अगला प्रशन लेते हैं चौनथा प्रशन है चौंता प्रशन कह रहा है आपसे संक्या साथ के प्रथम पाँज लिखिए संक्या साथ के प्रथम पाँज यहाँ पर मैंने आपको अधिक बताया है जैसे गुलज मतलब होता है पहाडा गुलज मतलब क्या होता है पहाडा जब आप किसी भी संकhyah का पहड़ा पढ़ते हो, तो उसमें जो अंक आते हैं, वह क्या कहलाता है? आपके लिए गुलच कहलाता है, क्या कहला एगा? गुलच कहला एगा, जैसे साथ एकम्सास, साथ दो नीचोधा, सात रेक्काई, साच चोक यठाई, साता पना पैंतिस हमें यहीं तक पूछा है हमने यहीं तक लेकिन हमने यहाँ पर देखो साच्छिंग बैलेज सासते और अन्चास आपको अधिक भी और बता दिये हैं ठीक है बच्चो आप इस प्रकार चोंते प्रशन का उत्तर कर लेंगे अगला प्रशन है पांचवा प्र का उल्टा क्या हो गया 11 आप लिखना चाहें तो 12, 21 फिर 31 फिर क्या हो जाएगा इसका 13 हो जाएगा मतलब ऐसी धेर सारी संक्या है जिन में से हमने कुछ आपके लिए यहाँ पर लिख दिया है आप इन संक्याओं को लिख सकते हैं और इस प्रकार से आधी लिख देना समझ क्या हाँ, विभाजेता की जाच करने के नियम बच्चो बहुतीजी हैं वहाँ पर आपको देखो हमे 1 गयारा का पूछा इसके लिए हम 1 के इभारे में पढ़ेंगे, कि विभाजेता की जाच के नियमों दोगारा ज्यात कीजिए कि निमलिखित में से कौन सी संख़ाइं ग कहता है कि विसम संख्याओं का योग और सम संख्याओं का योग का अंतर ये देखो ये विसम संख्या क्या है यहाँ पर पांच और हमने क्या ले लिया चार तो पांच और चार क्या होगे यहाँ पर विसम होगे एक बास पर से देखो ये वाली 5 ये जो दिख रिया आपको ये वाली 5 और ये वाली 4 जिसके उपर पेन जा रहा है वो वाली देखिएगा ये वाली 4 थोड़ी बाजू में चलेगा ये 4 इन दोनों का योग कितना आया? 9 आया ये हो गए हमारा विसम अब सम क्या है? ये 4 है और ये 5 है ये 4 और 5 का य योगो को आपस में घटा दीजे जो भी योगा है तो 9 में से 9 गया 0 अता 11 से विभाज्य हो जाए क्योंकि 0 आ गया जो 11 से भाग चल जाता है जीरो में इसकली क्या हो जाएगा 11 से विभाज्य है ठीक है बच्चो अगला प्रशन लेते हैं अगले में 1331 है अब 1331 में यहां पर भाग देओ तो चले जाएगा 11 सुन नमसुन इसकली क्या हो जाएगा यह भी 11 से विभाज्य हो जाएगा अगली संक्या है 5,081 एक को 0 में जोड़ो तो जोड़े तो कितना आया एक आया 5 को 8 में जोड़े तो 8 और 5,13 अब 13 में से 1 गया तो कितना आया 12 अब यह क्या लिखे संक्या नहीं है अगला प्रशन है सात्वा प्रशन है बच्चों 35 और 50 35 और 50 के सारो गुणखन लिखी सारो गुणखन मतलब होता है दोनों के पहाड़े में आना चाहिए मतलब कि जब उनके गुणखन निकालो आप इस प्रकार से आप 35 का और इस प्रकार से आप 50 का निका ले हमने तो 35 के आ रहे हैं 5 गुणा 7 और 50 के गुणखंड आ रहे हैं 2 गुणा 5 गुणा 10 गुणा 25 मतलब यह क्या होगा है गुणखंड सौरी यहां पर हमने गुणज ले लिया उसके गुणखंड कह सकते हैं यह वाले यह भी गुणखंड है तो यहां से देखो जब हमने ग करने कोशिस कीजिएगा अगला प्रश्न है आठवा प्रश्न क्या कहता है बच्चो एक संख्या 5 और 12 दोनों से विभाज है किसी अन्य संख्या से यह संख्या सदे विभाज होगी या नहीं बताना है तो हां यहां संख्या 5 और 12 जो 5 और 12 से जो संख्या विभाज है वह किसी अन्य संक्या से विभाज होगी जैसे 60 के बठे 5 तो 12 पंचे 60 या आ गया यव 5 बारम 60 12 एकम 12 12 पंचे 60 हो गया 60 जो संक्या अब वहे संक्या 60 से भी तो विभाज है जैसे 60 को 60 से विभाजित कर सकते हैं तो यह कहा रहा है कि नहीं तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि हाँ वह जब 5 और 12 से दोनों से विभाज है तो वो किसी अन्य संक्या से विभाज होगी और वह संक्या सद्यों क्या होगी वही संक्या होगी जिससे उन्हें विभाजित करने पर वो मान आता है और अगला प्रशन है हमारा बहुत अच्छा ह महत्तम समातपर्द ग्यात करना है महत्तम मतलब की अगर हम गुलंखंड निकाले इनका तो गुलंखंड तीनों में चले जाना चाहिए तीनों संक्याओं में अगर भाग दे रहे हम लोग तो तीनों में जाना चाहिए तब वह क्या कहलाता है महत्तम कहलाता है तो यहां पर 12, 16 और 18 का देखो 2 का दिये तो 2 इचिंग 12 आया 2, 8, 16 आया और 2 का पहला 14 बार पढ़ेंगे तो 28 आता है उसी प्रकार 2 ती अच्छा है हुआ 2 चोके 8 और 2 सत्य 14 फिर 2 का दिये तो यहां पर चले गया फिर इसी प्रकार आगे हल करें तो यहां पर पूरा पूरा हमने दे दी अब यहां पर बात आती है किस संक्या का किस में गया तो देखो 2 का इन 3 में गया है यह वाले 2 का भी फिर इन 3 में गया लेकिन बाकी कोई संक्या ऐसी है कि जिसका 3 में भाग गया हो नहीं गया ना कोई भी ये दो देखो चार को डिवाइट करा, तीन और साथ को ने करा, ये दो फिर दो को किया, ये तीन याले तीन को किया, और साथ ने इसको किया, मतलब ऐसी कोई भी संक्या नहीं है, फिर इसके अलावा कि जो दोनों को डिवाइट कियो, इसके लिए यहाँ पर दो गुणा दो ब 12-24 और 32 से विभाजो आपको करना क्या है आपको सबसे पहले गुलन्ख्ण निकालना है इस परकार से आप गुलन्ख्ण निकालेगे तो 2 परकार essay आप लेगे तो दहिनांव 18 चो बिसमें 2ula फिर 2 एकम दो और एक बच गया तो 12 हो गया तो 12 का पढ़ा ऐसा पढ़ो कि 12 से न बढ़े तो 11 फिर 2 का नौ प्र आगा दीए तो 3 नौ जैसे का वैसा लिख दीजेगा उसमें क्यों नहीं जा रहा है फिर 2 चो के 8 फिर 2 का जारा चार में तो 2 दो नी 4 फिर 2 आगी दो अब यह वहां से 3 का दिए तीतर का ना तो यह आगया 3 और 3 एकम 3 अब आगे देखो फिर 3 का दिए तो 3 एकम 3 फिर यह तो एक तो एक एक पहले से आचुके थे तो आप हमें उसकी जरुत नहीं है अब आगे देखो यहां क्या हो रहा है 18, 24 और 32 का लगुतम समापर्त निकाले तो क्या आगया यहाँ पर हमने यहाँ तक बस गुणा करा यह तीन रहे गया था तीन का यहाँ पर गुणा कर दिया तो 2 दूनी 4, 4 दूनी 8, 8 दूनी 16, 16 दूनी 32 और 32 तिया 48 और 32 तिया 96 और 96 गुणा 3 करे तो कितना जाएगा 288 अब इस 288 क्या है यहाँ हमारी छोटी से छोटी संक्या हो गई ठीक है लगुतम निकालने पर मिल गई अब हमें 4 अंकों की बोला इसकलिए 4 अंकों की सबसे छोटी संक्या क्या होती है 1000 अब 288 जो हमारा गुला गुतम समापरता आया है उससे 1000 से भाग दे दीजिए बच्चों यहाँ पर में पास जगे नहीं थी जगे कम थी इसकलिमें यहाँ पर भाग नहीं दिया आप भाग देके देख लीजेगा तो भाग फल से मतलब नहीं है अब यहाँ पर हमें मतलब सेस फल से कितना सेस बचा है 136 तो आपको करना क्या है 1000 में 288 को जोडना है और जो भी आए उससे 136 को घटाना है या हम ये कह सकते हैं कि 288 में से 136 को घटाना है तो घटा आए और फिर 1000 में जोड दिये तो यह कितना आ रहा है 1152 मतलब इस प्रशन का उत्तर क्यों हो और ऐसे ये वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सेक्राइब का लिए क्यूंकि जो भी वीडियो डालते हैं बहुत अच्छे से दालते हैं जिससे कि आप लोगों का बहुत फायदा हो सके मूह बहुत अच्छे से सीक्ष सकें ठीके बच्चों अगर कोई भी डाउट है आपको तो कमेंट कर लीजे, कमेंट करेंगे आपको और कोई इंप्रशनों की कुछ भी दिक्कत आ रही है या कोई वीडियो की लिंक चाहिए तो आप हमें कमेंट करके मांग सकते तो ठीके बच्चो मिलते हैं हम अगले वीडियो में थैंक यू फर वाचिंग सब्सक्राइब आवस कीजेगा बच्चो